सो हेलो गाइस, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं किस प्रकार से आप खुद की QR Code को बना सकते हैं। इवन अगर आप कोई भी चीज़ को चाहते हैं QR Code में कन्वर्ट करना, जैसे कि कोई वेबसाइट, कोई भी मैसेज, या तो फिर कोई भी मेल, या तो फिर कोई एसएमएस, या तो फेसबुक पेज, या तो वीडियो पेज, या तो आप एमपी थ्री इमेज वगैरह, आ तो किसी का भी पासवर्ड को आप सेव करके रखना चाहते हैं QR Code के थ्रू, तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं किस प्रकार से खुद की QR Code को बना सकते हैं। तो चलिए आप कंप्लीट वीडियो वॉच करें। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको गूगल पे चले जाना है अगर आपको खुद की QR Code को बनाना है। सो गूगल में आपको यहाँ पर सर्च कर लेना पड़ेगा QR Code Generator. ऐसे सर्च करने के बाद यहाँ पर पहला जो वेबसाइट आएगा उसी वेबसाइट पर आपको सिंपली आ जाएंगे। वेबसाइट का कुछ इस तरह इंटरफेस है, ये काफ़ी कूल यहाँ है। सिंपली यहाँ पर देख सकते हैं यूआरएल, यहाँ पर टेक्स्ट, यहाँ पर जनरल, यहाँ पे फ़ोन नंबर और यहाँ पे एसएमएस, सारा फीचर्स दिया गया है जो। तो अगर आप चाहते हैं किसी वीडियो का लिंक को QR Code में टेक्स्ट मतलब कन्वर्ट करना, तो क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चले जाना है और यहाँ पे आने के बाद आपको कोई भी वीडियो का, जिस भी वीडियो का अगर आपका यूआरएल, जैसे मान लीजिए इस वीडियो को हमको कन्वर्ट करना है, तो सिंपली इसका लिंक को कॉपी कर लेते हैं और सिंपली यहाँ पर एक पेस्ट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे हम उस लिंक को पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद सेव कर देते हैं। आपको पूछेगा पीडीएफ वगैरह, तो आप पीडीएफ में इसे सेव कर लें। देखिए गाइस, ये ये जो QR Code है वो सिंपली डाउनलोड हो गया। अब चलिए दूसरा फ़ोन से आपको दिखाते हैं इस QR Code को स्कैन करके कि जो मैंने QR Code बनाया है वो, वो रियली वर्क करता है। सो देखिए, जैसे ही आपको यहाँ पे QR Code को स्कैनर फिर से अगर आप स्कैन करना चाहते हैं तब भी इस एप्लीकेशन में वो फीचर्स अवेलेबल है। तो क्या करना पड़ेगा आपको, सिंपली यहाँ थ्री लाइन के ऊपर आपको टाइप करना है, यहाँ पर QR Code स्कैनर मिल जाता है, तो इसको उठाकर सिंपली आपको यहाँ पर दिखाना पड़ेगा। जैसे आप दिखाते हैं, देखिए गाइज आपके पास वो लिंक मिल गया। अगर सी इसके ऊपर आप कोई टाइप करता है तो सीधा आपके चैनल्स पे जो भी आपने लिंक के थ्रू बनाया था, जैसे मैंने बनाया था, तो देखिए गाइज ये वीडियो प्ले हो गया। सो इसी प्रकार से अगर आप टेस्ट को चाहते हैं तो टेस्ट को बना सकते हैं। गाइज ये बनाना काफ़ी इजी है। सो गाइज वीडियो कैसा लगा, अगर यूजफुल और नॉलेजेबल लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। Thanks for watching, bye bye, meet you next video. इस तरह से कोई भी चीज़ का आप आसानी से उसे QR Code में कन्वर्ट कर सकते हैं। Thanks for watching.